बिगड़ता है। Matter can neither be created nor can be destroyed. Physics का पहला सिद्धांत। उसने मैटर बनाया, आपके द्वारा उसने मैटर का क्रिएशन करके आदमी बना दिया, पशु पंछी बना दिया, सारी सृष्टि बना दी, रचना रच दी, ये कायनात बाँध दी और एक स्क्रिप्ट लिख दी खुशी के लिए। वह देख देख कर खुश होता है। बाबा नानक जपजी में लिखते हैं, कर कर वेखै कीता अपना जिव तिस दी बड़ियाई। कर कर वेखै कीता अपना जिव तिस दी बड़ियाई। वह अपनी रचना को कर कर के देखता है, जैसे जैसे उसकी इच्छा होती है कि मैं ऐसे ऐसे रचना करूँ, और उसके ऊपर कोई हुक्म नहीं किया जा सकता। जे तिस भावै सोई करसी, जो उसको अच्छा लगता है वो ही करता है। जे तिस भावै, जो तिस भावै सोई करसी, हुक्म न करना चाहिए। उसके ऊपर कोई हुक्म नहीं कर, किया जा सकता कि तू ऐसा कर, तू ऐसा कर। लेकिन तुम सदा हुक्म करते हो, तुम हुक्मरान हो। हम बहाने अलग अलग घड़ लेते हो, यह बात अलग है। सभी कठपुतलियाँ परेशान हैं, ये तुम्हारी अरदास, हुक्म नहीं तो और क्या है। कुनीन की गोली के ऊपर शुगर कोटेड, भीतर को नहीं, ये उसके ऊपर हुक्म है कि प्रभु ऐसा कर। बात जुदा है कि कहने का अंदाज बहुत खूबसूरत है, है हुक्म। इन्हीं शब्दों के भीतर आप अरदास करते हैं कि प्रभु ऐसा कर दे, हुक्म है, भीतर हुक्म है, बाहर प्रार्थना है। बाहर से देखेंगे प्रार्थना लगेगी, बाहर से देखेंगे अरदास लगेगी, भीतर से गहराई में जाएँगे तो हुक्म लगेगा। और बाबा नानक कहते हैं कि वो अपने हिसाब से करता है, तुम्हारे हुक्म से नहीं। हुक्म ना करना जाए। कर कर वेखै कीता अपना जिव तिस दी बड़ियाई, जो तिस पावै सोई करसी।
हुक्म न करना चाहे, उसके ऊपर हुक्म नहीं किया जा सकता। लेकिन तुम प्रार्थना करते हो, तुम अरदास करते हो। अरदास के भीतर छुपी होती है कुनीम, हुक्म। लेकिन बाबा नानक कहते नहीं, हुक्म न करना चाहे, हुक्म नहीं हो सकता उसके ऊपर। हुक्म में ही सब कुछ हो रहा है और उसका हुक्म ही माना जाता है, वो मनवा लेता है। तुम तो सदा ही शिकायत करते रहते हो, सभी कठपुतलियों की यही शिकायत है। उसकी दात कभी नहीं गनाते, दाता दे लेंदा थक पा जुगा जुगंतर खाई खा। कि तूने सारा द्रव्य दिया बनाया और हमें सारी सहूलतें प्रदान की, उसका कोई शुक्रगुजार वो कर भी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि जब स्क्रिप्ट नहीं लिखी ईश्वर ने शुक्र की, तो तुम नहीं कर सकते। ये बड़ा अजूबा लगेगा आपको। उसने तुम्हारी स्क्रिप्ट में तुम्हारा डायलॉग लिखा है ना कि तुम धन्यवाद करो। धन्यवाद भी वो जिससे करवाना चाहता है उससे करवा लेगा, जिससे डाका मरवाना चाहता है उसके गब्बर का रोल दे देगा, जिसके हाथ कटवाना चाहता है उसको ठाकुर का रोल दे देगा, और जिनके हाथों से गब्बर को मरवाना चाहता है उनको रोल दे देगा। वैसे अमिताभ को, धर्मेंद्र को वैसे रोल दे देगा। और अगर कल को जया भादुड़ी ये कहे कि मुझे ऐसा रोल क्यों दिया गया विधवा का, शिकायत। सभी कठपुतलियों को शिकायत है अपनी अपनी, लेकिन वो जानते नहीं एक बात, वो ऊपर जो हाथों उंगलियों के साथ तार बंधे हैं, जो नचा रहे हैं उन कठपुतलियों को, उसकी तरफ उनकी आंख कभी जाती नहीं, जा सकती नहीं। वो ही वो ही जैसे जैसे उसने फरमाया वैसे वैसे ही कर्म होता है।
सेई तुदनो गावे जो तुद पावन। तेरी प्रशंसा भी वो कर सकता है जिससे तू अपनी प्रशंसा करवाना चाहता है। जो जो डायलाग, जो जो कर्म, जो जो पात्र, जो जो आपने किसी को रोल दिए, वो वो रोल वैसे ही निभाएगा, उससे बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि लिख दिया। जैसा जैसा लिखा वैसा वैसा तुमको निभाना पड़ेगा। लेकिन ध्यान रखना, तुम्हारा क्या गया इसमें? तुमने बनाया था, तुमने बनाया था, नहीं बनाया था तुमने। जिसने बनाया था वो खेल के लिए बनाया था। पौन गुरु पानी पिता माता धरती महत, दिवस रात दुई दाया दाई दाया खेले सगल जगत। उसने ये सारा संसार की रचना सृजना अपने खेलने के लिए बनाई। नानक विगसै कर विचार, देख देख के खुश होता है, विगसै खुश होता है, प्रसन्न होता है, विचार कर करके देखता है जब अपने ही बनाई हुई सृष्टि को, तो खुश होता है। कर कर वेखै कीता अपना जिव तिसदी बड़ियाई। जो अपना ही करके अपना खुद ही बना बना के सृजना करके देखता है, जैसे मूर्तिकार बना के देखता है कि नाक ठीक बन गई, बन गई, ये आंखें ठीक बन गई, बन गई। कर कर वेखै कीता अपना जिव तिसदी बड़ियाई। नानक विकसै कर विचार, देख देख के हंसता है, खुश होता है, प्रसन्न होता है। उसने अपनी प्रसन्नता के लिए ये सृजना की है। जैसे मूर्तिकार अपनी खुशी के लिए कोई मूर्ति बनाता है, वो उसकी कला है, वो उसकी क्षमता है, वो कैपेसिटी है, उसकी बनाने की क्षमता है, उसका उपयोग करता है और मूर्ति बना लेता है। तुम बना लो, कौन रोकता है? रोकता है। प्रश्न जो पूछते हो बना लो, बनाना छोड़ो, तुम कमा भी नहीं सकते। कमा के भी कोई और ही ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो तुम्हारी स्क्रिप्ट में कमाना भी नहीं। ये सलीम जावेद ने लिखा ही नहीं। जो जो जिस जिस के लिए जो जो लिखा उस उसने वो बखूबी निभाया। बस तुम्हारा क्या है, तुम्हारा जो लिखा तुम उसको बखूबी निभाओ, पूरी जान झोंक दो उसमें। तो देखिए आज इतने वर्ष होने के बाद भी वो फिल्म लोगों के दिलों के भीतर छाई हुई है। बाकमाल, सभी कोई पत्र कमजोर नहीं। लिख दी इबारत, सृजना गढ़ दी, और उस सृजना को जो जो पात्र को किसी ने रोल दिया था वो वो बड़ी सुंदरता से उन्होंने पात्रता को निभाया। उसमें आपका क्या गया? आपने कुछ बनाया था क्या? आपने कुछ नहीं बनाया। जो बना सकता था उसने अपनी सृजना को बनाया अपनी खुशी के लिए, अपने खेलने के लिए। और वो अगर खेल रहा है तो आपको आपत्ति क्यों? तुम कहते हो कि संसार क्यों बनाया? मैं कहता हूँ कि जिसने संसार बनाया अपनी खेलने के लिए बनाया, तुम्हें आपत्ति क्यों? उसने बना दिया, तुम्हें आपत्ति क्यों? तुम प्रश्न क्यों पूछे हो? इतना दुखदाई संसार। मेरे पास एक भगत आ गए, मुझे कहने लगे, बाबा इतना दुखदाई संसार उसने क्या बना दिया? मैंने कहा कुछ साधन सुख का भी तो होगा तुम्हारे पास। कहता हाँ वो तो है, स्वस्थ शरीर है, फेफड़े काम करते हैं, दिल काम करता है, किडनीज काम करती हैं, सभी शरीर के अंग प्रत्यंग से ही सुचारू रूप से चल रहे हैं, रहने के लिए बढ़िया कोठी है, कार है, लेकिन लेकिन अपनी तकलीफ बताई, ये नहीं है मैंने कहा, अगर जो दिया वो भी ना देता तो तुम क्या करते? शेख सादी की वही बात रेगिस्तान में चले जा रहे हैं, तप्त सूरज में, दोपहरी में, पाँव में जूते नहीं, फाले पड़ गए, फफोले पड़ गए, कष्ट हो रहा है। शेख सादी बोले, या अल्लाह, तेरी सृष्टि में मेरे लिए एक जूता जोड़ा नहीं है, एक पेयर शूज का नहीं है, तेरी सारी सृष्टि में इतना ब्रह्मांड रच दिया, मेरे लिए शेख सादी कहने लगा कि एक जोड़ा जूता नहीं है। तो आहट हुई, पीछे मुड़ के देखा, क्या देखता है कि एक व्यक्ति जिसके पांव ना के बराबर हैं, पीठ के बल घसीटता आ रहा है। आपने भी बहुत से लोग देखे होंगे जिन बेचारों के पांव नहीं दिए, उसकी सृजना, उसकी मोच, उसने तुम्हारे लिए सृष्टि बनाई कहाँ? दिवस रात दुई दाई दाया खेले सगल जगत। उसने ये जगत अपने खेल के लिए बनाया है। दिन रात कर देता है, धरती घुमा देता है। इतना जलता हुआ अंगार, आग बिना किसी तार के खड़े कर देता है आसमान। तुम्हारे लिए नहीं बनाया उसने। नानक विगसै कर विचार, देख देख के खुश होता है। क्षमता है उसमें तो बना लिया, आपको कोई ऐतराज नहीं होना चाहिए। जो स्क्रिप्ट उसने लिखी है उसको आराम से माने चले जाओ। यहां सेवक तो दुखी है ही है, यहां राजा भी दुखी है। इसीलिए नहीं कि ये संसार दुख का कारण है, नहीं, इस संसार को ऐसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए था। तुलसी मस्तक तब निवै जब धनुष बाण हो बात। इस कारण से दुखी हो कि सृष्टि तो होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसी नहीं होनी चाहिए थी, इसकी जगह ऐसी होनी चाहिए थी।
आपके खेल के अनुसार नहीं होनी चाहिए थी, हमारी इच्छा के अनुसार, हमारे खेल के अनुसार ये सृजना होनी चाहिए थी। तुमने यहाँ आकर ईश्वर को गुलाम भी बना दिया। उसने अपने खेल के लिए बनाया, तुम कहते हो हमारे खेल के अनुसार बनाओ, तुम जीत पाओगे? इस विशाल ब्रह्मांड के मालिक से, इस विशाल ब्रह्मांड के रचनाकार से, जिसने जर्रा जर्रा बना दिया, बना दिया कहता हूँ मैं, तुमने कमा लिया, उसने बना दिया, तुमने एक दूसरे से छीन लिया, बात अलग। एक मुल्क ने दूसरे मुल्क का थोड़ा सा जमीन का टुकड़ा, एक मुल्क ने दूसरे मुल्क के कोई अहंकार के ऊपर घाव कर दिया, तो विश्व युद्ध होने को तैयार हो जाते हैं। तुमने बनाया कुछ नहीं है और तुम बिगाड़ भी कुछ नहीं सकते, यह बात भी समझ लेना। Matter can neither be created nor can be destroyed. कितना ही एटम बना लो, ये भी उसकी सृजना है और वो जानता है भली भांति। नॉर कैन बी डिस्ट्रॉयड, तुम्हारा एटम कुछ समाप्त न कर सकेगा। तुम बाहोश हो ही नहीं, तुम बेहोश हो। आज दुनिया में कुछ ऐसे लोग कोशिश कर रहे हैं कि विश्व युद्ध ना हो, भला तुम्हारे रोकने से रुकेगा? तुम्हारे रोकने से कुछ नहीं रुकता। पहला विश्व युद्ध हुआ, यूएनओ का गठन हुआ कि आगे से ऐसा युद्ध नहीं होना चाहिए, उससे ज्यादा भयंकर युद्ध हुआ। पहला 1914 में हुआ, दूसरा 42 में। भयंकर हुआ। पहले में एटम बम तो नहीं गिराया गया, दूसरे में एटम बम गिराया गया।
तुम्हारे इकट्ठे होने का, इन मूर्ख लोगों के इकट्ठे होने का क्या फ़ायदा हुआ? कि हम आगे से नहीं लड़ेंगे, बड़ा विनाश हुआ। तुमने यूएनओ की स्थापना करी, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। उसमें तुमने ये पास किया कि हम आगे से नहीं लड़ेंगे। अगर लड़ेंगे तो हम सभी मिलकर उसका उपाय करेंगे, समस्या का हल ढूंढेंगे। लेकिन युद्ध फिर हुआ, फिर फिर युद्ध हुआ और ज़्यादा भयानक और विकराल हुआ। और टूटा कैसे, हटा कैसे? एटम बम करा दिया गया। हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर लाखों लोग पलक झपकते मर गए। उसकी सर्जना में एटम बम भी है और उसकी सृजना में एटम बम को रिक्रिएट करने का उपाय भी है। एटम बम से जो विनाश हुआ, आपका क्या ख्याल है कि जिसने रचना की वो फिर से हरा नहीं कर सकता? उसे कर सकता है। अभी कुछ साल पहले स्टीफन हॉकिंस, उसने कुछ दुर्घटना हो गई थी, वो व्हील चेयर पर रहता था। उसने कुछ अंदेशे जाते जाते लिख के गया, सात भविष्यवाणियाँ करके गया। उनमें भविष्यवाणी ये भी थी कि एलियंस दूसरे ग्रह के लोग, उसने देखे नहीं, जिसने देखे हैं उसने देखे हैं। वो हिंद, वो आकर अपनी अर्थ पे अटैक कर सकते हैं और तुम्हें गुलामों जैसा बना सकते हैं। तुम अपने आप को राजा समझते हो, एलियंस दूसरे ग्रहों से आएँगे और तुम्हारे ऊपर काबिज हो जाएँगे, तुम्हारे साथ गुलामों जैसा व्यवहार करेंगे। मुझे ऐसा मुश्किल लगता है। मैंने पहले भी बहुत बार बोला है कि हमारी संस्कृति इस पृथ्वी के वर्स्ट संस्कृति है। मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जहाँ जमीनों का बंटवारा नहीं हुआ, जहाँ देश नहीं है, एक देश है, जहाँ मुद्रा नहीं है, करेंसी नहीं है कि कोई मूर्ख गरीबों का खा के छीन के बैंकों में जमा कर ले।
ये दुष्टता नहीं तो और क्या है? वहाँ सभी काम करते हैं, एक दूसरे की सहायता करके बीजते हैं, फल पक जाता है, काटते हैं, स्टोर कर देते हैं, जिसको जितनी इच्छा खा लो, कभी खत्म नहीं होता। वो भला तुमको क्यों लूटेंगे, वो परम सुखी है। तुम तो रोज कहते हो दुनिया दुखी है, मैंने वहाँ किसी को नहीं देखा जो ये कहता हो कि जीवन दुख है। दो तरह से परमात्मा को पाने की इच्छा हो सकती है। ध्यान से सुन लेना मेरी बात को। एक इच्छा है कि जीवन दुख है, इस दुख से छुटकारा कैसे हो, भाग जाओ यहाँ से छोड़ छोड़ के। और दूसरा, पहला जीवन दुख है, इस दुख से छुटकारे के लिए मुक्त हो जाओ, उस ईश्वर के दर्शन कर लो, उस ईश्वर में मर्ज हो जाओ। दूसरा, जीवन सुख है, ध्यान से समझना। दूसरा, जीवन सुख है, लेकिन इससे बड़ा भी सुख है। जीवन क्षणिक सुख है, लेकिन एक अखंड सुख भी है, उसमें मिल जाओ। लोग वहाँ भी तप करते हैं। सुखी से महासुखी होने के लिए, क्षणिक सुख से अखंड सुखी होने के लिए तुम तप करते हो। दुखी से सुखी होने के लिए वो भी तप करते हैं, सुखी से महासुखी होने के लिए। वो तुम्हें क्यों दबाएँगे? एलियंस हैं। मुझे कल परसों किसी ने प्रश्न पूछा था, क्या एलियंस होते हैं? होते हैं, लेकिन वो तुम पर अटैक करेंगे, मुश्किल प्रतीत होता है। क्यों करेंगे? सुखी व्यक्ति दुखी व्यक्ति पे अटैक क्यों करेगा? जिसके पास सम्मान नहीं होता, जो भूखा होता है, चाहे रोटी का हो चाहे सम्मान का हो, रोटी वाला रोटी मांगेगा, सम्मान वाला मान मांगेगा। ये तुम्हारे सभी राजनीतिक भूखे हैं सम्मान के।
जब इनके पैसे की तमन्ना भर जाती है तो भूख इनकी मिटती नहीं, फिर सम्मान की भूख हो जाती है। भूखा तो भूखा ही होता है और तृप्त तो तृप्त ही होता है। गोधन गज धन बाज धन और सकल धन खान। जब आवे संतोष धन सब धन दूर समान। जब तक तृप्ति का धन नहीं आता, तब तक तुम शहंशाह नहीं होते। तुम भूखे हो। कोई मान का भूखा है, कुर्सी ढूंढता है। कोई पैसे का भूखा है, भूख लगी है, पेट भर गया, तृष्णा नहीं भरी, तृप्ति नहीं हुई, तो पैसे का भूखा है और पैसा कमाएगा, भूखा है। और याद रखना, उसकी भूख कभी नहीं मिटेगी, वह मिट जाएगा, भूख नहीं मिटेगी। भूख कभी नहीं मिटा करती, जरूरत मिट सकती है, भूख कभी नहीं मिटती, तृष्णा कभी नहीं जाती। जरूरत पूरी हो सकती है, तृष्णा पूरी नहीं होती। जिसके पास पैसा आ गया, दो चार दस बीस पीढ़ियों का, वो कहेगा सौवीं पीढ़ी का क्या होगा। जिसके पास अब के लिए खाना नहीं है, वो ये चाहता है कि अब पेट कैसे भरे। कुछ सम्मान के भूखे होते हैं, वो गद्दियाँ भालते हैं, सभी सम्मान के भूखे दिल्ली चले जाते हैं। बनो प्राइम मिनिस्टर, बनो चीफ मिनिस्टर, बनो मिनिस्टर, हाथ में पावर ले लो, तसल्ली होती है कि हाँ है, इशारा करते हैं, काम हो जाता है। कितनी देर चलेगा? कहते हैं जितनी देर चले उतनी देर तो चलाओ चलाओ, कौन रोकता है? लेकिन नानक कहते हैं कि सृजना उसकी, उसने उसके आपके लिए की है, आपके लिए नहीं की। ये सब कुछ जो हो रहा है, तुम्हें भूख भी लगी है, तो ये उसकी स्क्रिप्ट में है।
तुम्हें खाने के लिए मिलेगा तो ये उसकी रचना में है। अगर वो तुमसे कोई काम करवाता है तो ईमानदारी से उसका फल भी तुम्हें भुगतवाता है, और वो तुम तुम नहीं हो। थोड़ा सा ध्यान से समझ लेना इस बात को, ये समझ में आएगी नहीं, गहरी बात। जो कुछ बिगड़ता है वो उसका बिगड़ता है और उस चीज का बिगड़ता है जो उसने बनाई। ये शरीर तुमने नहीं बनाया। जब ये मर जाएगा तो इस शरीर का नुकसान नहीं होगा। रोना उसे चाहिए जिसने बनाया कि हाय मेरा शरीर मैंने इकट्ठा किया था। जिस मूर्तिकार ने मूर्ति बनाई उस मूर्तिकार की मूर्ति टूट जाए तो मूर्ति रोएगी या मूर्तिकार रोएगा? मूर्तिकार रोएगा, मूर्ति नहीं रोएगी। जिसने बनाई वो रोएगा और जिसने बनाया वो तो रोता नहीं। उसने तो अपने खेलने के लिए स्क्रिप्ट लिख दी और माल बना लिया, क्रिएशन कर दी, उसके साथ खेल खेल रहा है। एतराज तुम कर रहे हो कि ऐसा क्यों, ऐसा करो। तुम्हारी सब अरदासें अप्रत्यक्ष रूप में उसे सुझाव नहीं, उसे हुक्म है। कर कर वेखै कीता अपना जिव तिस दी बड़ियाई, जो तिस भावै सोई करसी, जो तिस भावै सोई करसी, हुक्म ना करना चाहिए। उस पे हुक्म नहीं किया जा सकता, उस हाकम पर हुक्म नहीं किया जा सकता। उसकी जो इच्छा होगी वो करेगा। पहले से ही all the events are predetermined, सभी घटनाएँ पूर्व निश्चित हैं, नहीं बदलने को है वो अपनी घटनाओं को। और अगर बदल भी देगा, तुम अगर दो साल चैन से मांग लेते हो, क्या फर्क पड़ जाएगा? दो साल बीत जाएँगे, उसके बाद फिर रहोगे, फिर मांगोगे। आदमी मरना ही नहीं चाहता। ये देखिए योग कर रहे हैं, ये मुद्राएँ लगा रहे हैं, जो 600 साल जी जाता है, उसके पाँव चूमने लगते हैं। जो दो ढाई हज़ार साल जिए है, उसको पूजने लग जाते हैं। अरे भाई, क्या कमाल कर दिया इसने। दो ढाई हज़ार साल जिए हैं, तुम लाखों साल से जिए चले जाते हो। बस फ़र्क इतना है कि वो एक ही घर में बैठे हैं, आपने सौ घर बदल दिए। फ़र्क इतना है। आपने तीन पाँच हज़ार साल में सौ दो सौ घर बदल लिए। वो तीन पाँच हज़ार साल में एक ही घर में बैठा है। फ़र्क क्या है? महावतार बाबा दो ढाई हज़ार साल से बैठे। मरे नहीं। क्या बड़ाई है? ईश्वर ने ऐसी ही रचना लिखी है। तुम देखकर लोभित हो सकते हो कि एक महावतार बाबा तीन हज़ार साल, पाँच हज़ार साल एक ही शरीर में बैठा है। बड़ी बड़ाई है। तुम पाँव छूने लगते हो किसी देवराहा बाबा के। कि छह सौ साल जिया, सिर्फ़ दूध पीते थे। लेकिन तुम भी ज़िंदा हो, तुम्हें पता नहीं। फ़र्क इतना है कि शायद महावतार बाबा से ज़्यादा जिए हो तुम, लेकिन घर बहुत बदल लिए। अच्छे अच्छे घर बदलते चले गए। कभी यहाँ से, कभी वहाँ से, कभी वहाँ से, कभी वहाँ से। तुमने पचास घर बदल दिए। वो एक ही घर में बैठे, लेकिन ज़िंदा है। वो भी ज़िंदा है, तुम भी ज़िंदा हो। फ़र्क कुछ नहीं है। ये देखिए, सिर नीचे किए जा रहे हैं, ऊपर किए जा रहे हैं टांग। अभी इल्यूजन बाकी है, तुम शरीर हो, ये इल्यूजन बाकी है। तुम मन हो, तुम इंद्रियाँ हो, ये इल्यूजन बाकी है। और इस भ्रम को तुम रहने देना चाहते हो। लेकिन ध्यान रखना, बाबा सब कुछ लिखते हैं, लेकिन लिखने के बाद एक बात और लिख देते हैं कि ये सारा हो रहा है उसके हुक्म में। तुलसीदास अगर कहते हैं कि बंसरी छोड़ो, धनुष बाण ले लो तो तुलसीदास की कोई औकात नहीं कि ये शब्द कह ले। ये वो कहलवा रहा है।
उसकी इच्छा है वो खेल ऐसे ही खेलना चाहता है। करो जो तुम्हारी इच्छा, लेकिन ये भ्रम मत पालो कि मैंने किया। जो सत्य है कि वह सचियारा होई है, कि वो कूड़े टुटे पाल। ये इल्यूजन टूटे कैसे? ये भ्रम मिटे कैसे? ये मैं करने का भ्रम कैसे मिटे? वो विशाल सृष्टि का बनाने वाला, जिसने रच दिया, जिसने स्क्रिप्ट लिख दी किसी फ़िल्म की अपने देखने के लिए। कठपुतलियाँ क्यों रोई जा रही हैं? जिसको उसने कोई रोल अच्छा दे दिया, वो सिर्फ़ रोल है, याद रखना। जिसको महाभारत में कृष्ण बनाया गया, अपना रोल अदा करके, वो भी अपने वस्त्र उतार देते हैं, अपना मुकुट उतार देते हैं। मैं यहाँ की रामलीला में श्री राम जी का रोल किया करता था। जब वस्त्र डाल लेते तो सभी आके पाँव छूते। जब रोल समाप्त हो जाता तो अपनी ड्रेस उतार के अपनी सही ड्रेस पहन लेते। हम जानते थे कि ये अभिनय है, अभिनय के लिए इस मंच पे आए थे, समाप्त हो गया, चलो दूसरी ड्रेस पहन। उसने सृष्टि क्यों बनाई? क्योंकि वह क्षमता रखता है बनाने की, उसने बना दी, आपको कोई ऐतराज? वह जीवन दुख है, वह ऐसा दुखी जीवन क्यों निर्माण करता है? अपनी खुशी के लिए, अपनी खेल खेलने के लिए। तुम्हें कोई इतराज? तुम्हें ऐतराज होता है, तुम्हें ऐतराज होता है, इसलिए तुम नास्तिक बन जाते हो। कोई नीत्शे हो जाता है, कोई माओ हो जाता है, कोई मार्क्स हो जाता है, कोई लेनिन, कोई स्टालिन, कोई हिटलर। तुम्हें ऐतराज है।
उसे अपना खेल खेलने दो। इतनी बड़ी सृष्टि का बोझा तुम ना उठा सकोगे। तुम में इतनी कैपेसिटी नहीं है। तुमने सृजन करने की कैपेसिटी तो है ही नहीं, तुम्हें विध्वंस करने की सृष्टि तो क्षमता तो है ही नहीं, तुम में किसी तरह की कोई क्षमता ही नहीं है। तुम कुछ नहीं कर सकते उसकी इच्छा के बिना, तुम कुछ नहीं कर सकते। तभी तुम कुछ कर सकोगे जब उसकी मर्जी होगी, उसकी रजा में दिन काट लो। उसकी रजा से बाहर होके दिन काटोगे कट जाएँगे, लेकिन फर्क एक ही होगा, उसकी रजा में दिन काटोगे तो प्रसन्नता से दिन कटेंगे, उसकी रजा से बाहर होके काटोगे तो होगा तो वही, लेकिन दुख से काटोगे, रो रो के काटोगे। हुआ सो हुआ। माज़ी मरहूम की नाकामियों का जिक्र छोड़, जो अब तक हो गया उसका जिक्र करना छोड़ दे। माज़ी मरहूम की नाकामियों का जिक्र छोड़, जिंदगी की फुर्सतें बाकी से कोई काम ले, जो जिंदगी बच गई है। माज़ी मरहूम की नाकामियों का जिक्र छोड़, जो हार गए, जो कर लिया, जो गलत कर लिया, जो ठीक कर लिया, माज़ी मरहूम की नाकामियों का जिक्र छोड़, जिंदगी की फुर्सतें बाकी से कोई काम ले। जो जिंदगी बच गई है, जो बच गई है जिंदगी, उससे कोई काम ले ले, उसकी रजा में चलना शुरू कर दे, सुखी हो जाओगे। धन्यवाद।